नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी होस्ट और दोस्त नेहा शर्मा। Welcome है आपका KUNDLI TV के शो पंडित जी कहीं में। चलिए फ्रेंड्स, मैं आपकी मुलाकात करवाती हूं हमारे वास्तु एस्ट्रो न्यूमेरोलॉजी एक्सपर्ट और स्पिरिचुअल गुरु कमल नंदलाल जी से। नमस्कार पंडित जी।
नमस्कार नेहा जी और दर्शकों आपको भी बहुत बहुत नमस्कार।
फ्रेंड्स, आजकल की लाइफ में स्ट्रेस इतना ज़्यादा है कि लोग इस स्ट्रेस को ख़त्म करने के लिए आत्महत्या का सहारा ले रहे हैं, लेकिन उसके पीछे हमारे कुंडली के कौन से ऐसे योग हैं, लोग क्यों इस छोटी सी चीज़ के सहारे अपनी पूरी ज़िंदगी को ख़त्म कर देते हैं, उसके पीछे ज्योतिषीय रीज़न क्या है, हमारे बच्चे या हमारे परिवार के मेंबर ऐसा क्यों करते हैं, कौन से ऐसे ग्रह हैं जो हमें यहाँ तक मजबूर कर देते हैं। आज हम पंडित जी से इसके बारे में चर्चा करते हैं। पंडित जी, सबसे पहले तो मैं इसका रीज़न जानना चाहती हूँ कि लोग हर बड़ी से बड़ी समस्या का समाधान आजकल आत्महत्या को समझते हैं, ऐसा क्यों?
देखिए नेहा, मैं ये बहुत ही ज़्यादा एक ऐसा विषय है जिस पर गंभीरता से विचार करना चाहिए और जो एक आम सब्जेक्ट नहीं है, ना ही सिर्फ स्ट्रेस है इसके पीछे, इसके पीछे बहुत सारे वजह हैं, साइकोलॉजिकल वजह, और साइकोलॉजिकल वजह होने के साथ साथ में ज्योतिषीय कुछ ऐसे योग हैं जो व्यक्ति को आत्मघात, इस शब्द को समझिएगा, आत्मघात करने के लिए मजबूर कर देते हैं, जहां व्यक्ति खुद का डिस्ट्रक्शन करता है।
जी।
शास्त्र कहते हैं कि आत्मघात जीव हत्या के बाद सबसे बड़ा पाप है।
जी।
अगर आप दूसरे जीव का भक्षण कर रहे हैं अपने को भरने के लिए, अगर आपके पास खाने के लिए कुछ नहीं है उस अवस्था में, तो वो फिर भी पाप नहीं कहलाएगा, लेकिन आत्मघात सबसे बड़ा पाप है। ईश्वर ने ये जो मनुष्य जीवन दिया है ये सबसे अनमोल है। चौरासी लाख योनियों के बाद में मनुष्य जीवन मिलता है, गोस्वामी जी कह गए। गोस्वामी जी ने कहा है कि चौरासी लाख योनियां आदमी जीता है और उसके बाद में उसके सुकर्मों के वजह से उसे ये मनुष्य जीवन मिलता है। कितनी अनमोल धरोहर है ये, और इसका ख्याल रखिए, अपना ख्याल रखिए, ये सबसे बड़ा धर्म है। क्योंकि ईश्वर मंदिरों के अलावा अगर कहीं बसता है तो आप ही के मन में बसता है, आप ही की आत्मा में बसता है। और ये भागवत गीता में कहा गया है शरीरी, शरीरी मतलब शरीर में बसने वाली आत्मा। तो भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि ये मेरा ही तो अंश है जो तुम में है, तुम मुझे और जगह मत ढूंढो, अपने अंदर ढूंढो। इस चीज को डिस्ट्रक्ट कर देना ही आत्मघात कहलाता है। और आत्मघात का जो रिजल्ट है वो है अघम।
अच्छा पंडित जी, ऐसे कुंडली के कौन से योग हैं जिनको देखकर ये पता लगा सकते हैं हम कि हमारा फैमिली मेंबर ऐसा कुछ स्टेप ले सकता है या हमारा बच्चा ऐसा स्टेप ले सकता है अपनी लाइफ में?
बिल्कुल, बहुत अच्छा प्रश्न पूछा। देखिए, ज्योतिष में एक होता है घात चक्र। घात चक्र एक ऐसी प्रणाली है ज्योतिष की जो ये बताती है कि पर्टिकुलर दिन, पर्टिकुलर तिथि, पर्टिकुलर प्रहर, पर्टिकुलर महीना आपके लिए सही नहीं है, पर्टिकुलर करण आपके लिए सही नहीं है। जब ये सारे करण आपस में मिल जाते हैं तो उस समय पर ये सारी चीज़ें, सोलह चीज़ें आपस में अगर मिल जाएं तो व्यक्ति की मृत्यु तय हो जाती है या घात तय हो जाता है। जब आप घात जिसे कहते हैं, आप घात यानी कि खुद को वो घात कर देना, वो तब होता है जब लगना यानी कि व्यक्ति की मेंटालिटी का कनेक्शन छठे बारहवें भाव से और आठवें भाव से बन जाता है। जब कभी भी छठे भाव का स्वामी आठवें से या बारहवें से संबंध बनाकर लग्न को पीड़ित कर देता है, तब व्यक्ति जीवन की रेस हार जाता है और उस समय पर वो ऐसा डिसीजन ले लेता है कि वो खुद को मुसीबतों से पार निकालना चाहता है और खुद को मार लेता है। छठा, आठवां और बारहवें भाव को ज्योतिष में त्रिक भाव कहा गया।
जी।
जब त्रिक भाव का कनेक्शन आपकी साइकोलॉजी से हो जाए, आपके चंद्रमा से हो जाए, तो आपका मनोस्थिति ऐसी हो जाती है जहां पर आप जीने की इच्छा त्याग देते हैं, या आपको अपने से ज़्यादा किसी चीज़ से प्यार हो जाए, या आपकी प्रतिष्ठा अगर दाव पे लग जाए और आप समाज को मुंह ना दिखा पाए, ऐसी वाली स्थिति आ जाए, तो ज़रूर ऐसी स्थिति बन जाती है जहां चंद्रमा बहुत ज़्यादा पीड़ित हो जाता है छठे, आठवें और बारहवें भाव से।
जी पंडित जी, अभी आपने बताया कि साइकोलॉजिकली जो रीजंस हैं वो अलग-अलग होते हैं, तो क्या इसके पीछे ग्रह भी हमारे अलग-अलग ही हैं जो इसके पीछे काम करते हैं?
बिल्कुल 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 अलग अलग ग्रह हैं। जब कभी भी चंद्रमा राहु से पीड़ित हो जाए तो व्यक्ति आत्मघात का सोचने लगता है।
जी।
जब कभी भी हमारी आत्मा का स्वामी सूर्य अगर केतु से पीड़ित हो जाए या केतु के साथ में युति कर ले तो व्यक्ति के साथ में ऐसी स्थिति बनती है। इसके अलावा जब कभी भी हमारा लग्नेश राहु केतु या शनि से पीड़ित होकर के विष दोष बना ले कुंडली के बारहवें भाव में, तो व्यक्ति जीना नहीं चाहता।
पंडित जी, ऐसी कौन सी कंडीशंस होती हैं साइकोलॉजिकली कि जो इंसान है वो इस रास्ते पर चल पड़ता है?
हम्म बिल्कुल। देखिए, अमूमन आज की डेट में प्रेशर बहुत है, फाइनेंशियल प्रेशर बहुत है।
जी।
इसके साथ साथ में पराविज्ञान का भी प्रेशर है। लोग बहुत सारे अंधविश्वासों में पढ़कर भी हमने देखा है, बुराड़ी कांड हुआ है दिल्ली का, बहुत सारे ऐसे कांड हुए हैं जहां पर लोगों ने अंधविश्वास के चलते प्रभु दर्शन के लिए, प्रभु को प्राप्त करने के लिए आत्महत्या कर ली।
जी।
प्रभु कभी भी, ईश्वर जो है ना, वो कभी भी बलिदान नहीं मांगते।
बलिदान मांगते हैं खुद की बुराइयों का, ठीक है। तो बहुत सारे ऐसे कंडीशन हैं, मैं उसके बारे में आपको बताता हूँ। देखिए, एक तो साइकोलॉजिकल कंडीशन होती है जहाँ पर आप अंधविश्वास में फंस जाते हैं। दूसरी कंडीशन होती है फेलियर की। फेलियर कैसा? अगर आपका फाइनेंशियल फेलियर है, आप समाज को फेस नहीं कर सकते, आप अपने ऋण नहीं चुका सकते तो होती है। तीसरी चीज़ होती है स्टूडेंट प्रेशर। स्टूडेंट पर आजकल इतना प्रेशर हो गया है परफॉर्मेंस का कि बच्चों का अगर एग्जाम बिगड़ा या उन्हें सफलता नहीं मिली तो वो जीवन की जंग हार जाते हैं। चौथी सबसे बड़ी स्टेज है वो है एक फीमेल के लिए जब वो अपना घर छोड़ के आती है। आपने देखा होगा सबसे ज़्यादा जो केसेस आपको सुनाई मिलते हैं वो ये मिलते हैं कि यार ससुराल में आत्महत्या कर ली किसी लेडी ने। पांचवी सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ होती है प्रेम में असफलता। ये पांच बड़े फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से लोग सुसाइडल टेंडेंसी ले आते हैं। लेकिन ये कंडीशंस बनती कब हैं, ज्योतिषीय कारणों से मैं आपको समझाने की चेष्टा करता हूँ। प्रेम में असफलता तब मिलती है जब पांचवां भाव का कनेक्शन सातवें और आठवें से ना बनता हो और व्यक्ति का मन अत्यधिक कमजोर हो गया हो, उस समय पर घात चक्र चल रहा हो और व्यक्ति का चंद्रमा सूर्य राहु और केतु से संबंध बनाकर छठे आठवें बारहवें भाव को एग्रावेट होने पर ऐसी स्थिति बनती है। एक भ्याता के जीवन में ऐसी स्थिति तब बनती है जब सातवां भाव बहुत ज़्यादा पीड़ित हो गया हो और ससुराल का भाव जो दसवां भाव हो उसका कनेक्शन कहीं ना कहीं राहु केतु से, और राहु केतु का कनेक्शन अगर चंद्रमा से बन जाता है तो ऐसी कन्या ससुराल में आत्महत्या कर लेती है। फाइनेंशियल प्रेशर्स हर किसी पे होते हैं, लोन्स आजकल हर किसी पर हैं, लेकिन कई लोग बहुत बड़ा रिस्क ले लेते हैं, तो उस रिस्क को पार ना पाने के कारण लोग खुद की भी और खुद के परिवार की भी जान ले लेते हैं। और अमूमन आप अखबार पढ़िए सुबह चाय पीते हुए तो आपको ज़रूर पता लगेगा कि कर्ज के चलते किसी ने आत्महत्या कर ली, किसानों ने कर्ज के प्रति आत्महत्या कर ली।
जी।
इसका बहुत बड़ा कारण है आजीविका का भाव अगर पीड़ित है तो। आजीविका का भाव जो होता है वो होता है दसवां और ग्यारहवां, और सात बा सात होता है दूसरा, और कर्जे का भाव होता है बारहवां और छठा। अगर ये भाव आपस में कोरिलेशनशिप बना लें, और सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज कि व्यक्ति के मन का स्वामी चंद्रमा राहु से पीड़ित हो, व्यक्ति की आत्मा का स्वामी सूर्य अगर राहु से या केतु से पीड़ित हो, तो वैसी जरूर स्थिति आती है।
तो पंडित जी, कुंडली देखकर ये पता लगाया जा सकता है कि हमारे परिवार के किसी मेंबर, हमारे भाई, हमारी फ्रेंड या किसी के भी ऐसे आत्मघात के योग बनते हैं?
जी बिल्कुल पता लगाया जा सकता है और इसका निवारण भी किया जा सकता है।
जी।
देखिए, precaution is better than cure. अगर आपको पता है समस्या क्या है तो आप ज़रूर उसका निवारण खोज सकते हैं।
जी।
कुंडली का सही विवेचन और घर का एटमॉस्फेयर बहुत सारा निर्भर करता है देश काल और स्थिति कि व्यक्ति के ऊपर क्या प्रेशर आ रहा है, और उस प्रेशर को हम रिजॉल्व ज़रूर कर सकते हैं।
तो पंडित जी, घर में सुख समृद्धि रहे और हमारे बच्चे जो हैं वो सेफ रहें, इसके लिए कोई आप हमें टिप दे दीजिए।
हम्म बिल्कुल। देखिए, सबसे पहले इतना ज़रूर सुने कि घर में जहाँ कहीं भी धार्मिक मंत्रों का जाप होता है और ब्रह्म वाक्य का या ब्रह्म वर्ण का जाप होता है, जिसे हम ओमकार कहते हैं, which is the sound of universe, अगर उसका जाप होता है तो वहाँ पॉजिटिव वाइब्स आती हैं, वहाँ नेगेटिव योग खत्म हो जाते हैं। तो ज़रूर घर में जो है संध्या एक समय की तो ज़रूर करें, वैसे त्रिकाल संध्या कहला दी जाती है, लेकिन एक समय की संध्या ज़रूर करें और कोशिश ये करें कि आप अपने घर में ब्रास से बनी हुई घंटियाँ बजाएं, क्योंकि जब वो घंटियाँ बजती हैं तब ओम की ध्वनि जो होती है वो निकलती है उसमें से।
जी।
और जो लोग वैष्णव संप्रदाय को बिलोंग करते हैं या लक्ष्मी पूजन ज़्यादा करते हैं, वो अपने घर में शंख ज़रूर बजाएं। उसकी वजह से जो पॉजिटिव वाइब्रेशन आती हैं वो साइकोलॉजिकल एलिमेंट्स को हील कर हील कर देती हैं, जिसकी वजह से इस तरीके के बुरे विचार मन में नहीं आते।
बहुत बहुत धन्यवाद पंडित जी इस अहम जानकारी के लिए।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद नेहा जी, और दर्शकों आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।
हम उम्मीद करते हैं हमारे सभी दर्शकों को बहुत कुछ जानने के लिए मिला होगा। तो फ्रेंड्स, इसी तरह के और भी इंटरेस्टिंग टॉपिक हम रोज़ आपके लिए लेकर आएंगे, पंडित जी से सवाल जवाब करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार। लेकिन जाने से पहले हमारा YouTube channel Kundli TV, Facebook page Kundli TV like और शेयर करना ना भूलें।